हेलो प्यारे बच्चों, हमारी आज की कहानी का नाम है सपनों की उड़ान। रूही के स्कूल में गर्मियों की छुट्टियां पड़ गई थीं। रूही बहुत खुश थी। उसकी मौसी मुंबई में रहती थी। रूही अपने परिवार के साथ हवाई जहाज से मुंबई जाने वाली थी। सारी तैयारियां हो चुकी थीं। रूही बहुत खुश थी। वह पहली बार हवाई यात्रा करने जा रही थी। माँ ने कहा, रूही सो जाओ, सुबह जल्दी जाना है। रूही को रात में सपना आया। उसने देखा कि वह हवाई जहाज में बैठी हुई है। जहाज उड़ान भरने की तैयारी में है। उसने धीरे धीरे चलना शुरू किया, फिर तेजी से दौड़ने लगा। तेज आवाज कानों में गूंजने लगी। जहाज उड़ान भरने ही वाला था कि अचानक जोर का झटका लगा। वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। सामने माँ खड़ी थी। वह रूही को जगा रही थी। चलो रूही, जल्दी उठो, जाना है कि नहीं? रूही आंखें मलते हुए बोली, क्या हम जहाज में बैठ गए? माँ ने हंसते हुए कहा, सपनों की उड़ान छोड़ो, असली दुनिया की उड़ान अब भरनी है। रूही उठी और मुंह हाथ धोने चली गई। तो बच्चों, क्या आपने भी कभी सपनों की उड़ान भरी है? ये कहानी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। मिलते हैं अगली कहानी में। Bye bye.